नमस्कार हिमाचल खबरनामा के संक में मैं गजेंदर शर्मा आपका स्वागत करता हूँ अई नज़र आते हैं कुछ खास सुर्कियों पर कोविड पंड के लिए करमचारियों को एक से दो दिन का वेतन काटेगी प्रदेश सरकार भाजपा प्रदेश अधक्षे सुरेश कशफ ने मंडी संसितिय क्षेतर के उपचुनाव के लिए कैबिनेट मंत्री महिंदर सिंग को बनाये चुनाव प्रभारी प्रदेश में कोरोना संक्रमीतों का आकड़ा 9000 के पार कैबिनेट मंत्री विक्रम सिंग ठाकुर भी हुए कोरोना पॉजिटिव सुर्क्यों दबाद अब ख़वरें विस्तार से भारती जनतावायटी परदेश अध्यक्षेवं सांसद सुरेश कशप ने कहा कि आगामी समय में मंटी संसदी एक्षेत्र का उपचुनाव होना है इसके लिए पायटी ने जलशक्ती मंत्री ठाकुर महेंदर सिंग को प्रभारी श्रिक्षा मंत्री गोविन सिंग ठाकुर को सह प्रभारी और प्रदेश महमंत्री राकेश जमवाल को संगठन समनवैक बनाया है सुरेशक कशिप ने कहा कि भाजबा से सांसद रामसरूप शर्मा के निधन के पश्चाद मंटी संसदी एक्षेत्र में उपचुनाव होगा जिसके लिए संगठन ने अपनी तयारियां शुरू कर दी है पिछले दिनों मंटीक शेत्र के मारे मानने सांसद चरी रामसरूप शर्मा जी के दुखत देहावसां के बाद भारतिय जन्ता पार्टी ने मंटी उपचुनाव को लेकर कारे करना प्रारंब करतिया है ओसी के दिश्टिक गत भारतिय जन्ता पार्टी ने शरी महेंदर् सिंग ठाकोजी जूकी प्रदेश में सिंचाई जनस्वास्ते भागवानी मंत्री है उनको प्रभारी बनाया है इसके साथ प्रदेश इक्षामंत्रि श्री भूबरिनीश ठाकोजी उनको सह प्रभारी की जिम्यदारी सोपे गई है और सुंदर नगर के हमारे बिधायक और मंडी सहस्दीक शेत्र के प्रभारी श्री रखेज अमवाल जी जो की सम्वेनक के रूप में कारे करेंगे और इस दिष्टी से सरकार और संगठन दोनों मिलकर आने वाले चुनाओं को जो भी उसके लिए करने के अशक्ताव इसको करेंगे सीट भारती जन्ता पार्टी के पास थी उसको आगे भी भारती जन्ता पार्टी जीते की उसके लिए पूरे जोर के साथ बारती जन्ता पार्टी कारे कर रही है और उसी के दिश्टी के थमने जिम्मेदारिया सुपनी है इसके बाद आने वाले समय में और अशकता होगी उसमें उसी साब से लोगों को लगाए जाएगा और इस चुनाओं को जीतना हमारी प्रत्मिकता बे पारिशे कम होने के कारण गतवर्ष के मुकाबले इस वर्ष आगजनी की घटनाओं में बरहोतरी तरच की गई है मौसम की बेरुखी के चलते हर वर्ष 15 अपरेल से शुरू होने वाले फायर सीजन को इस बार एक अपरेल से ही खोशित कर दिया गया था बरमत्री राकेश पठानिया का कहना है कि आगजनी की घटनाओं के प्रति लोगों को जागरूक करने के उदेशे से विभाग द्वारा कारिशा लाओं और नुकड नाटकों के माध्यम से जागरूकता कारिक्रम चलाए जा रहे है ताकि लोग आगद लगा कर जंगलों को नुकसान ना पहुचाए और करोडो रूपे की वनसंपदा को नुकसान से बचाया जा सके प्रदेश के जंगलों में आगजनी का मुखे कारण लोगों की लापरवाही रहता है जिससे प्रदेश को करोडो रूपे की वनसंपदा का नुकसान छेनला पड़ता है इस नुकसान से बचने के लिए आगजनी की घटनाओं के प्रती लोगों को जागरूख करने के लिए वन विभाग द्वारा इस वर्ष जागरूखता शिवरों के साथ ही नुकड नाटकों के माधिम से लोगों को जागरूख किया जा रहा है वनमंत्री राकेश पठानिया ने बताया कि मौसम की बेरूखी के चलते इस वर्ष फायर सीजन 15 अपरेल की बजाए 1 अपरेल से ही घोशित करना पड़ा उन्होंने कहा कि फायर सीजन को देखते हुए इस वर्ष विभागद्वारा किसी भी तरहक की आपात स्थिती से निपटने के लिए पहले ही तीमों का गठन कर दिया गया था जिन्होंने आगजनी की सूजना मिलते ही मौके पर पहुचकर हर तरह की स्थिती से निपटने में महत्तोपून भूमिका निभाई वनमंत्री ने कहा कि मौसम की बेरुखी के चलते इस बार सुखे जैसे हालात पैदा हो गए थे जिससे आगजनी की घटनाओं में इजाफा हुआ और करोडों रुपई के वनसंपदा को नुकसान हुआ उन्होंने कहा कि हाल ही में हुई बारिश से आगजनी की घटनाओं से कुछ राहत मिली है और उन्हें उमीद है कि बारिश का ये क्रम फविश्य में भी जारी रहेगा जिसे वनों में आगजनी की घटनाओं पर अंकुष लगेगा तो बड़ा ड्राइ स्पेल लंबा हो गया था और जो एक्सपेक्टेड रेंस थी उसके बावजूद हम एक प्रोलांग ड्राइ स्पेल एक्सपेक्ट कर रहे थे और ड्राइ में जादा होगी थी इसलिए हमें लग रहा था कि फाइर सीजन के जादा डेंजरिस ना हो तो इसको थोड़ा हमने एडवांस किया और फिर उसको शूरू किया और अलग अलग स्थानों पे टैंकर्स का विवस्ता की है और अब हमने फाइर फाइर पेंजर के साथ भी टैय आप कर लिया है जिसके तैयर Hill, हम जहाँ जहां पर वरनरेबल फॉर्इंट यहां पर बाकिन और काबनेट में लेकर आ रहा हैं हेलिकॉप्टर्स के मादिम से भी इसको जहां पर हम नहीं अपरोच कर सकते हैं वहां पर हम किस तरीके से फायर एक्स्ट्रिम्श करा सकें पर कुछ लगता है कि प्रात्मा कुछ हमारे पर गैलू हुए है बारशें आई हैं बीच में तो उसे काफी रहत मिली है हमें इसके लि और उस आग को फिर वो कंट्रोल नहीं कर बाते है और रिजल्ट ही होता है यह आज की नहीं प्रता है मैं आज पहली वाइडनिस बाद को बोलने जा रहा है यह तो प्रता कई सालों चाहरी है और हम लोग उसी गलप फ़ह में आगे हर बार इसको शिक्षित करने के लिए हम स प्रदेश में करोना का कहर लगाता आरचारी है करोना पॉसिटिव मामले वह मौत का आंकड़ा थूने का नाम नहीं ले रहा है सरकार ने कई नई बंदीशें भी लगाई है बाप जुदिस के लोग लापरवाही परत रहे हैं इसी के चलती जिला प्रशाषन ने उपायूक का पालन करने के बारे में जाग रुक किया और उलंगर करने वालों के चालान काटे गये उपायूक्त शिमला आदित्यनेगी ने कहा कि परदेश के साथ-साथ दिला शिमला में भी करोना के मामले बढ़े हैं उन्हें शिकायत मिली थी कि कुछ लोग नेमों का सही तरीके से विस्वाएं मौके पर आए हैं और लोगों को मास्क पहनने वा अन्य निमों के बारे में जाग रुक किया गया बसों में शोशल डिस्टेंसिंग की भी चेकिंग की गई है जिसमें किसी परकार की कोता ही नहीं पाई गई है जैसे नई प्रोटोकॉल और नई गाईलाइन जारी हुई है उससे के मद्दे निदर हमने डिसाइड किया कि थोड़ा सा हम लोगों के जाग रुक भी करेंगे और जो लोग ऐसे वाइलेशन कर रहे हैं उनके विरुद करवाई भी करेंगे तो उसी के तहट जो है अभी थोड़ी देर पहले एक अपने वीडियो कॉन्फरेंस करी थी उसमें सारे एस्जेंस वीडियो को भी हमने डिरेक्शन दिये थे और उसी के तहट हम लोग भी खुद यहां पर आये मौके पर क्योंकि ऐसी कई शिकायते आ रही थी कि हमारा जो पुराना bus stand है और नया bus stand है इसके जो लोकल bus stand है इसके बीच में और यहां पर भी जो है लोक जो है डाइशन काफी कर रहे हैं और मान नहीं रहे हैं तो उसी को है हम चेक करने के लिए आज हम करना आ यहां पर तो मेरे साथ जो है A.D.C. साहब iki a dm2 और sdm j живं है ऑ आए गै कि जिसमें 50% capacity से बस चलाने के अदेश हुए तो वो भी एक उदेशे था हमारा चेक करने का कि जो है यह चेक किया जाए कि बसे जो है एस पर प्रॉपरली चेक करें जहां तक सैनेटाइशेशन का विश्या है तो उसमें जो हमने आर्टीओ साहब को और आरेम साहब को अल्रेडी बोला हुआ है कि बसेस को चैत्रमास के नवरात्र की नव्मी के दिन हुआ था भगवान राम का जनम देवस होनी की वज़े से हिंदु धर पर मात दुर्गा की स्थूदिकी राममंदिर सूद सभा अध्यक्ष संजय सूद ने कहा कि राम जनम उत्सव को साधे तरीके से मनाया गया है राममंदिर में कीर्फन का आयो जुन किया गया मंदिर में आए सभी लोग कोविड नेमों का फालन कर रहे हैं कोरोना आज विक्राल रूप अधारन कर चुका है ऐसे में कोई बड़ा आयो जिन नहीं किया गया है हर वर्ष राम नबमी पर आयो जित के जाने वाले भंडारे का भी आयो जिन नहीं किया गया करोना काल में साभी गयाइड लाइन्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही सुक्षम तरीके से हमें इस समय जो राम नबमी का पर जो है वो करना पड़ रहा है और राम नबमी जो हमारा प्छी राम मंदिर का सबसे बड़ा तेवार होता है तो इसको हम बहुत ही भवे तरीके से मनाते थे लेकिन समय को देखते हुए सारी गाइड लाइन्स को ध्यान में रखते हुए जो भी एडिमिस्ट्रेशन से हमें मिली है हम इसको बहुत ही सुक्षम तरीके से थोड़े से लोगों के साथ इसको हम बजन कीर्टन करके मंदिर में ही आज हम इसको कर रहे हैं जिलापरशाशन दौरा शनिवार वर रविबार को रास्थानी शिमला के बाजार बंद रखने के निर्देश चारी किये गए हैं हालाके इस दौरान आविशक वस्तों की दुकाने खुली रहेंगी वहीं वेबार मंदल ने जिलापरशाशन को हर संभव सक्योग देने की बात करते हुए इस फैसले के अधिसूचना जारी ना किये जाने पर सवाल भी उठाए हैं हालाके मीडिया के समक्ष उपायोक्त श्रिमला आदित देनेगी ने शरिवार और रविवार को बाजार बंद रखने के फैसले की पुष्टी की है करोना से बचाव को लेकर एतियातन सरकार द्वारा लगाई गई नई बंदिशों के तहट अब सपताह के आखरी दिन शनिवार और रविवार को श्रिमला शहर के बाजार बंद रहेंगे वहिस्थानी व्यपारियों ने भी सरकार को हरसंभव सक्यों का भरोसा दिलाया है हलांकि कारोबारियों का कहना है कि इस संदर्व में सरकार द्वारा जारी की गई अधुसूचना में बाजार बंद को लेकर अंतिम फैसला जिला उपायुक्त पर छोड़ा है लेकिन उपायुक्त श्रिमला की ओर से इस पर फिलहाल स्थिती स्पष्ट नहीं की गई है किया जाएगा जब यह सरकार ने नोटिफिकेशन किया है मुझे काफी मेरे वेपारी भाई बार-बार फोन कर रहे किए चाए वह होटलियर्ज है या हमारे छोटे ढबे वाले हैं सब संपर्क साहथ रहे हैं लेकिन हमारे पास अभी तो अभी आज बुधवार का दिन हमें पास एक दो दिन का समय और है अगर जो भी निन्ने होगा हम सरकार के साथ हैं प्रोवाइड़ सरकार भी वेपारियों के लिए जरूर सोचे वहीं उपायुक्त शिमला आधित्यनेगी ने कहा कि कोविड के चलते शनिवार वर रविवार को सभी दुकाने व बाजार बंद रखने काने ने लिया गया है इसके लिए अधिसूच ना जारी कर दी गई है इन दो दिन केवल आवशक वस्तों की दुकाने ही खुली रखने की अनुमति होगी स्वासिवम परिवार कल्यान विभाग हिमाचल परदेश करोना की दूसरी लहर से निपटने के लिए पूरी तरह तयार है हेल्थ सर्विस डारेक्टर दॉक्टर भारत भूशन कटोच ने बताया कि विभाग पहले से ही करोना के स्थित्व को लेकर गमभीर है हेल्थ सर्विस डारेक्टर दॉक्टर भारत भूशन कटोच ने बताया कि करोना से गमभीर मरीजों के लिए उक्सीजन आईस्यू बैट वह वेंटीलेटर की आविशक्ता होती है जिन के लिए विभाग द्वारा चार अस्पतालों, जोनल अस्पताल शिम्ला जीजियू, सुंदर नगर हॉस्पिटल, जोनल अस्पताल धरमशाला वा मेकशिप्ट हस्पताल टांडा में करोना से गमभीर स्थीती के मरीजों की लाज के लिए अधिसू जित किया गया है उन्हेंने बताए कि जिन मरीजों को अक्सीजन वच्चे कित से सहायता की आवश्चता होती है, उन मरीजों के लिए 12 डैडिकेटिड कोविड अस्पताल वस्वास्ते के इंदर अधिसूचित किये गया है भूशन ने बताए कि जिन मरीजों की कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव है और उन में किसी तरह की कोई भी सिंप्टम्स नहीं है तो ऐसे मरीजों के लिए प्रदेश भर में 24 डैडिकेटिड कोविड अस्पताल अधिसूचित किये गये है डॉक्टर भारत भूशन कटोच ने बताए कि वर्तमान समय में प्रदेश भर में डॉक्टर, आइस्यू बैट्स, ऑक्सिजन, पेपे किट, मास्क, गलव्स, पल्स ऑक्सिमेटर वदवाईयां प्रयाप्त मात्रा में उपलब्ध हैं वा किसी को भी करोना से घपरानी के जहां तक बैट्स की बात है, मेकशिफ्ट हॉस्पिटल इस के लिए बनाए गए हैं, जैसे जिला सोलन में, मेकशिफ्ट हॉस्पिटल नालागड में यह बनाया गया है, जहां पे विस्तरों की विस्तरों की विस्तरों की विस्तरों की गई है, और जिला उना में, पालकवा में इसी तरह का मेक शिव्ट हस्पिटल बनाय गहा है और इसी प्रकार से आईजी मिजमची शिम्ला में और आपका रंजणडर पृशाद मेडे कॉलेज टांडा में मेक।शिवट हस्पिटल बनाये गए है जिनमें अतिरेक बेट की वात की गई है बिवस्ता की गई है नालागड में उना में अभी इस तरह का एक भी अभी परिमरीज अभी है नहीं है यह एक शिप्ट हाउस्पीटर में जिसको वहां पर रखने की आवशकता पड़ी हो बेवाइरस जो होता है यह सबी को आज की तारीक में सबी को मालूम है कि वाइरस है उस पे लगातार इसकी आव लोगों को इसकी जानकरी दी जा रही है मुखेता मास्क पहनना है हाथ साबुन से और पानी के साथ अच्छी तरह से बार बार दोना है अगर किसी जगा पानी नहीं रहता है नहीं मिलता है तो आप साथ में सैनिटैजर रखिए और उसका बार बार इस्तिमाल करिए हाथ को मुँ और नाक के साथ नहां लगाएं सच्छता का ध्यान रखें और जहां भी यह अधिसूचना हमने कर रखी है विबिन स्थर पे स्वास्तर के इनके डेडिकेटिड कॉविड केर हॉस्पिटल्स की या केर हेल्थ सेंटर्स की या केर सेंटर् जगा पे नोडल अधिकारी निउखत किया गया है और उसके साथ ही साथ वो सीमो के साथ तालमेल मनाये हुए है विबिन स्थर पे जो भी कोई मरीज को या किसी आदमी को कोई कोई के मामले में कोई दिक्ट आती है कोई परिशानी आती है कोई समस्झे आती है तो वह उसकी उसकी व्यवस्ता हमने नोडर अधिकारी के या जिला के सीमो जो हैं वो खिसकिसा अधिकारी जो हैं वो अधिकरित किये हैं और इसके लिए किसी को भी घबराने की अवशक्ता नहीं होनी चाहिए हम पुरी तरह से सतरक हैं राज्य सरकार के आदेश जारी होने के बाद अब जिला उना के सभी शहरी वग्रामेर ख्षेत्रों में बाजार आगामी आदेशों तक शनिवार वर रविवार के दिन उनतिया बंद रहेंगे या देश जारी करते हुए उना राखव शर्मा ने बताया कि शनिवार वर रविवार के दिन सिर्फ फल, सबजी, दूद्व, डेरी की दुकाने प्रातर साथ बजे से साएं आठ बजे तक खुल सकेंगे उना राखव शर्मा ने कहा कि वीरवार से अन्ह दिनों के लिए भी समय अवधिन निश्चित की गई है फल, सबजी, दूद्व, डेरी की दुकाने प्रातर साथ बजे से साएं आठ बजे तक खुल सकेंगे जबकि बाकी दुकाने प्रातर नो बजे से शाम छे बजे तक खुलेंगी दवा की दुकानों, धाबा, होटल वर रेस्टरां के लिए समय की कोई पावंदी नहीं है उपयक राघव शवा ने कहा कि जिला में सभी धान्मिक स्टलों में आगामी आदेशों तक शर्धालूं के परवेश पर पति बंद रहेगा दैनी करमकांड वपूजा पारंप्रे कर धंग से जारी रखी जा सकती है इसके अत्रिक्त एक माई तक सभी सरकारी वर अर्ध सरकारी काराले शनिवार वर रविवार को बंद रहेंगे और अने दिनों में करमचारियों की संख्या 50 पतिशत रहेगी जिलाधीश उननने का कि किसी भी क्षेतर में 5 से अधिक COVID-19 मामले आने पर उसक्षेतर को 14 दिन तक सील कर दिया जाएगा वहाँ पर आवश्यक वस्तूं की सप्लाई सानी पंचयात या शहरी निकाय की साहता से स्थिम द्वारा सुनिश्चित की जाएगी उननने का कि करोना की रोक थाम के लिए आदेश जारी किये गए हैं कि COVID-19 प्रभावित महराष्टर, दिल्ली, उत्रप्रदेश, करनाटक, गुजरात, राजस्तान और पंजाब से आने वाले सभी व्यक्ति अपने आने की सूचना वार्ड पंचया परधान या शहरी खेतरो के वार्ड मेंबर को देंगे, ऐसे राज़ुन से लोटे व्यक्ति की जब तक करोना टेस्ट रिपोर्ट नेगटिव नहीं आती, तब तक वह आइस्पलेट रहेगा, भारी राज़ुन से आने की सूचना चुपाने पर कानूनी कारवाई अमल में लाई जाएगी, उपरध निकाह की कंटेंड मेंट जोन में नियमों की उलंगना करने पर अब वार्ड पंच, प्रधान, उप्रधान, पंचाज सची और शेहरी क्षेत्रों की वार्ड मेंबर, अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष, कारेकारी अधिकारी वन नगर पंचाज सचीव को FIR दर्ज करने के के लिए अधिकरित किया गया है। उनरता की कंटेंड मेंट जोन की निगरानी के लिए SDM, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, वीडियो, BMO, EOMC, नगर पंचाज सचीव कानुनुगो, पुलिस, पतवारी, पंचाज प्रधान, सचीव वार्ड मंज, शेहरी निकाह के रूप से निरिक्षिन के निर्दे इशिद दिये गए है। आलकवा, अस्पताल जो मेकशिफ्ट है, उसका दोरा किया गया था, और दुसाड़ा में जो हमारा CSEA उसका दोरा किया गया था, जिला प्रशाशन की रणनीती है कि बढ़ते हुए केसे और स्पेशली जो बीस प्रतिशल से भी अधिक पॉजिटिविटी दर है, उसको दे जो है, वो सरकारी तंत्रिक जो विभाग, स्वास्ति विभाग का तंत्र है, उसके मात्यम से जिला के अंधर ही किया जाए है। साथ साथ गंभीर मरीजों को सुठाएं देने के लिए अतरिक तब बिस्त्रों की भी प्रवस्था कर ली गई है। हजार पचासी लोगों को करोना का टिका लग चुका है। इसमें फ्रेंट लाइन वरकर, हेल्थ वरकर, वरिष्ट नागरिक वपनतालिस वर्ष से अधिक आयू के लोग शामिल है। मिल्टी हॉस्पिटल में यूल में और पालंपुर में लगों पचास बिस्तों की विवस्ता है। तो रिसेंटली पिछले दू-तिन हफते से करोना की नंबर्स में अचानक बड़ोतरी हुई है। और अनफॉर्चनली पहले उनीस दिनों में ही एप्रेल में हमारे पास तीन हजार से ज़्यार से ज़्यार चुके हैं। स्तावन से ज्यादा मौत्य हो चुकी है। यह एक चिंतर जनक विशे है। तो यह सर्फ विवाब प्रशाशन या सरकार की जिमेवारी नहीं है कि वो इसको इंशूर करे कॉप्रेल जे। हर एक नागरिक से मैं आखवान करना चाहूंगा। कि अपनी सेफटी के लिए अपने परिवार की सेफटी के लिए जो बेसिक इस महामारी से लडने के नियम है। टैस्टिंग टेसिंग ट्रीटमेंट। उसके साथ साथ पॉबिड अप्रॉप्रियेट वेपर जब भी आप समाज में जाएं पब्लिक स्पेस पे जाएं से वेक्सिनेशन प्रक्रिया में स्रामिल हो और जहां तक हो सके सेल्फ इंपोज आपने ऊपर एक अनुसाशन की पालना करते हुए जहां तक अनौवाइड वल ना हूँ अवाइड पब्लिक स्पेसिज जब तक यह अक्टेंट आफ इंफेक्शन इतना जाएं लगों हमारे प्रियाप्त मातरव में अभी तक मेरे जिला में किसी भी रोगी को ऑक्सिजन या वेंटिलेटर की वैसे कोई प्राउलम नहीं हुई और माम ने इस टन 서 से प्लान किया ay isды Ven Flip के महिलाओं के पती अपराद को रोकने के लिए पुलिस परशाशन शक्ती से काम कर रहा है महिलां प्राद का मामला आने पर तुनन्त मौके पर पहुंचना और महिलाओं को इंसाब दिलाना पुलिस परशाशन का पहला मकसद है। महिलाओं की सुरक्षा को देखते हुई विरांगना और वील्स योजना के थायत मौके मत्री जैराम ठाकूर ने पर देश के महिला पुलिस थानों को टू वीलर एक बुलेर और एक बुलिस थानों को छे दुपहिया भाहन बुलेरो गारी और एक बुलिस परदान की गई है। स्पी हमीरपूर कार्तिकेन गोकूल चंदरन का कहना है कि मुख्यमंत्री जैराम ठाकूर ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए छे टू हीलर और एक बुलेरो और एक बुलिट तेने की घोशना की थी जो कि हमीरपूर पुलिस लाइन में पहुँच गई है। आपको बता दे स्योचना के तहत महिला कॉंस्टिबल महिलाओं के अपराधिक मामलो को लेकर स्कूटि के माध्यम से उनके घरद्वार पर पहुँचेगी ताकि महिलाओं की सुरक्षा वह उनके मामलो को प्रत्थम प्राथमिकता दी जा सके। काम होते हैं, इन्वेस्टिगेशन का काम होता है, उन में हम इसका इस्तवाव है। उसका निरने लेना है, जहां पर वेकेंसी है, उस हिसाब से हम इसको प्लान करेंगे कहां देंगे। करोना संक्रमन की बैठक बुलाई जा रही है, ताकि संक्रमन की रोगठाम है तो रणनीती तयार की जा सके। दरसल अब शहरी क्षेत्रों के साथ साथ करामिन क्षेत्रों में भी संक्रमन तेजी से फैल रहा है। करोना संक्रमतों की देखभाल के लिए गठित मेडिकल टीम में अब जन प्रतिनीधियों को भी शामिल किया जाएगा। जिला प्रशासन के अनुसार इसी सबता हैं जिला के जन प्रतिनीधियों की बैठक गुलाई जा रही है। सिर्मोर जिला में बढ़ते करोना संक्रमन की चेन को तोड़ने के लिए जिला प्रशासन अब एक बार फिर नए तरीके से योजना बना रहा है। डिसी सिर्मोर डॉक्टर आग के पूर्थी ने कहा कि जिला में जो लोग हो माइसुलेट हैं उनके लिए स्वास्ते विभाग ने मैडिकल टीम बनाई है। लेकिन इसमें जितने भी जिला के जन प्रतिनीधि हैं उन्हें इसमें शामिल क्या जाएगा। ताकि वह भी अपने पंचायतों में करोना से सम्बंधित मामलों पर नजर रख पैंट। इसमें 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 जर्फ प्रतिनीधियों सहित सभी को अधिक तवज्यों देनी की जरूरत है। इन सभी की ड्यूटी दोबार से उन क्षेत्रों में लगाई जाएगी जहाँ पर एक से चार तक करोना के मामले हैं ताकि संक्रमन को आगे बढ़ने से रोका जा सके। बतादे सिर्मोर जिला में पिछले 20 दिनों में ही एक हजार से अधिक करोना संक्रमन के मामले सामने आ चुके हैं। शहरिक शेत्रों के साथ साथ अब ग्रामिनिक शेत्रों में भी करोना काफी अधिक बढ़ रहा है। ऐसे में जिला प्रिशासन अब नई रणनीती के साथ संक्रमन की चेन को तोड़ने के प्रयास में जुटा है। इसकी पूरी देख रहो खासकर ऐसे यक्ति जो कोब मॉर्बिड हैं जिनको और भी विमारी हैं। इसके लिए जितने हमारे जिला प्रशर के मंबर से जितने हमारे मिस्कुल कार्प कमेटी के चुनेवरतिनी दी हैं। नगर पंचायट के हैं पंचायट के हैं बीडी सी में अमर से आने वाले सब्तार में सभी से मिटी की जाएगी। उनको करोना के बारे में द्वारा से आई सी कैसे करनी है। लोगों को करोना से कैसे बचाना है। इसके बारे में विस्तार से चर्चा की जाएगी। एक हकता पहले हमारी 211 पंचायटे ऐसी थी जहां पे एक भी कोवड केस नहीं था। लेकिन आज की तारिख में सिरफ 189 पंचायटे हैं जहांके करोना कोई केस नहीं। सब ईएग सबब में तीन इतको का टेक्री विभाजित किया है। हइपर संथिडिश, सार्थिश और नोड, जो सुथिभाशी पंचायते हैं ऐसी स्चाजिशं जिसमें 57 से ज्यादा केसी है, कुई 13 सचायते हैं 5 छीचव है 99 यहां से च्जादा केसी हैं, करोना वारस को हम महीं पर लिमिट कर पाएं, आगे ना बढ़े जो पोईस्टिव व्यक्तिती हैई आगे से परमी तो ना कर कर जितने हमारे ग्रांड लेवल के ओक्षिन से दुबारा से रियर फोर्स करेंगे जो भी कोहल का प्रोटोपोल है नगर निगम शिमला टाउन हौल में सीटी म्यूजियम और हाइएंड कैफे खोनले पर विचार कर रहा है जिसके लिए टेंडर प्रकरिया भी शुरू हो चु की है और संस्ता ने इसका डिरीक्षन भी कर लिया है वही हाइएंड कैफे थरातल मंजिल में बनाने की योजना है Smart City Project के तहफ नगर निगम शिमला शेहर भर में भीन भीने जगाँ पर पिकासातम कारे करवा रहा है इसी प्रोजेक्ट के तहफ अब नगर निगम शिमला अतिहासी के टाउन हौल में सीटी म्यूजियम और हाइंड कैफे खोलने को लेकर योजना बना रहा है नगर निगम शिमला के आयुकत आशीश कोहली ने बताया कि इसकी टेंडर प्रक्रिया शुरू हो चुकी है उन्होंने कहा कि निगम ग्राउंड फ्लोर में हाई एंड कैफे और एटिक में सिटी म्यूजियम बनाने का प्रयास कर रहा है जिसके लिए एक संस्था से बात भी हो चुकी है और जलती इस योजना को अमली जमा पहना दिया जाएगा प्रयास करेंगे जो उससे उपर वाला फ्लोर है उसमें मेर डिप्टी मेर के ऑफिचेज है और जो टॉप फ्लोर है हमारा उसमें सिटी मूजियम खुलना है एक हमने अर उस चुछ एदियुम है और उस सिटी मूजियम को खुलने के लिए हम प्रयासरत हैं एक सब्सक्राइब करेंगा है उनकी प्रिलिम्नरी रिपोर्ट अभी आने वाली है और उस प्रिलिम्नरी रिपोर्ट को परचर्चा की जाएगी उसे हाउस में भी रखा जाएगा और हम मार्ट किटी के अंतरगत एक काफी अच्छा म्यूजियम यहां पर जिसमें की लाइट एंड वांड शो जो कोरोना महमारी के बढ़ते प्रकोफ को देखते हुए प्रदेश सरकार द्वारा नवरात्रों के दौरान मंदिरों में हवन पूजन के आयूजिन के साथ ही परशाद चढ़ाने को लेकर बंदीशे लगा दी गई थी जिसका खामियाजा मंदिरों के बाहर परशाद वा मंद मंदिरों में चढ़ने वाला सामान बेच कर अपना व अपने परिवार का गुजर बसर करने वाले द्याबजारियों को उचुका नपट रहा है इनका कहना है कि उद्धार पर पैसे लेकर इन्होंने सारा सामान खरीदा था उन्हें उमीद थे कि नवरात्रों के चलते उनकी अच्छी विख्री होगी और वे अपना कज उतार देंगे लेकिन सरकार द्वारा लगाए गई बंदिशों के बार मंदिरों में ना के बरावर रश्रत हालुआ रहे हैं जिसके कारण उनका सामान नहीं बिख पाया मंदिरों में मातारानी को चड़ने वाला परशाद वा अन्य सामान बेच कर अपना वा अपने परिवार का गुजर बसर कर रहे तहबाजारियों को कारोबार इस वर्ष करोना की भेंच चड़ गया है तहबाजारियों का कहना है कि वे पिछले एक वर्ष से आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रही है यहां तक कि बच्चों के स्कूल की फीस देना भी मुश्किल हो गया है मजबूरन हुने करज लेकर दुकान के लिए सामान खरीदना पड़ा तहबाजारियों का कहना है कि उन्हें नवरात्रों में अच्छा कारोबार होने की उमीद थी लेकिन सरकार ने नवरात्रों के दौरान मंदीरों में कई तरह की बंदिशें लगा दी जिससे उनकी सारी उमीदों पर पानी फिर गया परशाद विक्रेताओं का कहना है कि करोना महमारी के इसे दौर में उनका सारा कारोबार चौपट हो गया है लेकिन परदेश सरकार की तरफ से उनकी मदद के लिए एक बार भी नहीं सोचा गया उन्हेंने कहा कि वे कर्ज के बोज तले दबते जा रहे हैं ऐसे में सरकार को उनकी मदद के लिए हाथ बढ़ाना चाहिए अब यहां तो छेल नहीं हो यहां तो कोई भी निफ्रशाद ले रहा मंदर में परसाद तो लेकर कुछ भी नहीं जा रहा मंदर में थोड़ा हमारे बारे मारे में सरकार को सोचना चाहिए इस बार तो पूरा उमीद था कि नवराती में काम चलेगा लेकिन एंड मौके बार आके मौना करके कि प्रशाद बगर कुछ भी नहीं चलेगा जैसे पहले साम मंदिर बाहर से दर्सन करना बास ऐसा ही इस बार तो बहुत सी जादा समस्य होगे इसकोल का बच्चों का फीज भी नहीं दे पाएंगे ना कुछ पिछले बार भी ऐसे हुआ बच्चों का फीज देना भी मुश्किल हो गया घर का खर्चा चलाना भी बहुत मुश्किल होगे आप तो यहां पर रोच का 100-200 रोपया भ कोई आए नी रहां बंद कर दिया करके कोन आएगा सब को पता सब लोग पड़े लिखिया बच्चे बुड़े सब गाउं शेरों के सब को इस बात दा ग्यान है वहां इस वार मीसी साथे ते तीसरे नराते जड़े नहीं लगे बिलकुल असी सारे मार्कीट वाड़े पूरे परशाद वाड़े कर जेह ठागे कहां से देना उल्टा उसी रात मेरे पती को टैका आगे मंगल वार्दी रात नूं पहले नरात ते पहरा लाइट हो गया है पिछला साल तो हमारा बरबाद होई गया है अब अमीद थी कि मंदिर खुले का हमने थोड़ा उदार समान भी ल कि निए बने देना देनों वोले के मांब़ जागा फिर तो और भी मुशकिल होजेगी मुश्किल कोरोना संखर्मन के बड़ते मामिलो के बीच जिला प्रशाशन ने प्रदेश के जिला कांगड़ा में रात आथ बज़े से लेकर 6 बज़े तक नाइट कर्फ्यू लखा दिया है. शनिवार और रविवार को पूरा दिन ही कर्फ्यू रहेगा हालांकि इस बार पिछले लॉकडाउन की तरह दिले से बाहर जाने या परवेश के लिए किसी तरह के पास की जरूरत नहीं बुगी जिलाधिश राकेश कुमार प्रजापती ने बताया कि करोना के मामलों में पृत्ति के बाद इस करोना चेन को तोड़ने के लिए यह फैसला लेना पड़ा है करोना के तेजे से बढ़ते मामलों के बीच प्रदेश सरकार ने माचर प्रदेश के जीला कांगडा में रात आठ बजे से लेकर सुबा छे बजे तक नाइट कर्फ्यू लगा दिया है उपायुक्त कांगडा राकेश कुमार प्रजापती ने बताए कि मेडिकल स्टोर दूद सबजी जैसे जरूरी सामान की दुकाने कर्फ्यू के दुरान भी खुली रहेगी उनने बताए कि जीले में सरकारी एवं नीजी दफ्तर भी शनिवार और रविवार को बंद रहेंगे इसके लावा सोमवार से शुकरवार तक इन दफ्तरों में सिर्फ 50% स्टाफ आएगा इन दफ्तरों में कामकाज के दिन भी जनता से जुड़े कारियों पर रोग रहेगी बहुत जुरूरी होने पर डिजिटल या टेलिफोन के माध्यम से इसकी सूचना इन दफ्तरों तक पहुँचाई जा सकेगी हाला कि बैंक CULIC जैसे केंदरी संस्थानों पर या देश लागू नहीं होगा समाजिक और सांस्कृतिक कारिक्रमों पर रोग रहेगी शादी समरों में भी सिर्फ 50 लोगों के शामिल होने की अनुमती रहेगी शादी समरों के लिए पहले की तरह ओनलाइन पोर्टल पर प्रशासन से अनुमती लेनी होगी इस दुरान बस से 50 फीस्ति उकुपेंसे के साथ चलाई जाएगी जीला कांगडा में भी आज से हम कुछ रिस्टिक्शन्स लगाने जा रहे हैं मैं पहले से क्लियर करना चाहता हूँ यह किसी प्रकार का लॉकडाउन की स्थिति नहीं है लेकिन कुछ रिस्टिक्शन्स लगाने जरूरी हो गए थे वो रिस्टिक्शन्स लगाये जा रहे हैं आज शाम से आने वाले समय तक जब तक कि यह order effective रहता है रात को 8 बजे से सुबर 6 बजे तक night restrictions होंगी जिला कांगडा में और इसमें सिर्फ और सिर्फ जो exempted category की movement है वही होगी जो exempted category है मैं आने वाले समय में आपको बता दूँगा इसके अलावा Saturday और संडे को complete restrictions होंगी for any kind of movement whatsoever सिर्फ exempted categories को छोड़के इसके अलावा जो हमारे government और private offices हैं Saturday और संडे को totally बंद रहेंगे लेकिन जब Monday से Friday तक ही institutions चलेंगे तो इसमें पहले तो जो employees हैं 50% attendance होगी और public dealing आने वाले समय के लिए बंद कर दी गई है जब तक कि ये आदेश लागू रहते हैं तो जैसे DC के offices हो गए हैं, SDM के offices हो गए हैं या अन कोई भी offices हो गए हैं वहाँ पे public dealing अभी फिलहाल के लिए suspend कर दी गई है जिन लोगों को भी अपनी समस्याएं हमारे offices तक पहुँचानी की जोरत है वो सारे के सारे लोग digital माध्यम से अपनी समस्याएं हमारे तक पहुँचानी कोशिस करें या हमारे phone numbers या हमारे control room के phone numbers पे संपर्ख करें micro containment zones अगर 5 से जादे जहां पे भी हैं उनको हम micro containment zone अब बनाने जा रहे हैं और काफी restrictions के साथ ताकि further वहाँ से उस area में spread नव हो उसके लिए हम कोशिस करने जा रहे हैं home isolation को और पुकता बनाने के लिए हमारे जो subdivisional अस्तर पे control rooms हैं वह स्तापित किये गये हैं 24 गंटा यह चल रहे हैं जो contact tracing का काम है वह भूत धंग से चला हुआ है इस वक्त पूरे जिले कांगड़ा में और हमने यह decide किया है कि जो high load states हैं जैसे महराश्टरा, उत्तरप्रदेश, दिल्ली, करनाटका, गुजरात, राजस्थान, पंजाब और कुम्ब मेला और ब्रिंदावन धाम से जो लोग वापस आए हैं वो सात दिन तक अपने घरों में रहेंगे और सात्वे दिन तक home isolated रहेंगे और सात्वे दिन के बाद compulsory उनको RTPCI टेस्ट करवाना हो गया इसके अलावा state government से जो आज आदेश आये हैं इसमें जो हमारे temples हैं उनको भी 23 तारिक से फिलहाल के लिए public लोगों के दर्शन के लिए बंद किये गये हैं और जो मंदिरों में जो daily rituals होते हैं जो पूजा होती है वो उसी प्रकार से चल रही होगी जैसे हम lockdown के stage में जब हमारे temples बंद हुए था उस वक्त हुई थी तो जो लोगों की entry है temples में फिलहाल के लिए उस पे कुछ दिनों के लिए प्रतिबंद लगाया गया है कि किसी भी प्रकार के pass permission की ज़रूत नहीं है लोग सुचारू रूप से states के बाहर के जीले से बाहर के जहां से भी लोग आना चाते आ सकते हैं और जा सकते हैं कंडिशन सिर्फ इतनी है कि जो लोग high load state से आ रहे हैं उनको 7 दिन home isolation में रहना पड़ेगा और उनको compulsory अपना टेस्क करवाना पड़ेगा तूरिस्ट के आवा गबन पे किसी भी प्रकार की कोई रोप नहीं है किसी भी pass और permission की ज़रूत नहीं है शादियों में सिर्फ इतना है कि online हमारा जो पोर्टल है उस पे लोग apply करेंगे सुचारू रोप से लोगों को 50 लोगों का permission मिल रहा है लेकिन आने वाले समय में जो शादियों में भीड आ रही है और दिख रही है मेलों के दोरान भीड को नियंत्रित करने बा और चक नेरिक्षन के लिए ड्रोन की साहय ताली जाएगी तो डिस्पी साब की अधिक्षता में तो ये डिसीजन लिया गया था कि जो शाद्हलों का भारी रश है उसको देखने के लिए कंट्रोल करने के लिए ड्रोन की भी इस बार जो हल्प ली जाए तो डिस्पी साब में इस बार एक विशेश प्रयोग करते हुए बाहर से एक टीम को हायर किया था और जिसके काफी जो है अच्छे प्रणाम हमें प्रापत हुए हैं और इस निश्कर्ष पे हम लोग पहुंचे हैं कि ड्रोन का प्रयोग भविशे में भी अन्य जो इश्रावन अस्वी मिले हैं या दूसरे जो जिस दिन ज्यादा रश जो है मंदिर में रहता है इसका प्रयोग करना उचीत रहेगा और क्योंकि इससे एक सविलाव भी हम प्रापर कर पाएंगे एक निश्ची स्थान पर बैठके और श्रधालों को किस तरीके से फैसलेटेट करना है किस तरीके से उनको जो है लोग आन ओर सिच्वेशन को मिंटेन करना है इसके बारे मे के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे और जो लोग ऑनलाइन बिल जमा नहीं करवा सकते उनको भी सुविधा मिलेगी क्योंकि नगरनिगम शिमला शहर के 28 लोगमित्र केंद्रों में लोगों को प्रॉपर्टी टैक्स और पूरे के बिल जमा करवाने की सुविधा देने जा नगरनिगम शिमला प्रॉपर्टी टैक्स और पूरे की सुविधा देने जा रहा है ताकि बिल जमा करवाने के लिए निगम कारेले के चक्कर न काटने पड़ें लेकिन कुछ लोग ऑनलाइन बिन जमा नहीं करवा सकते जिस कारण उन्हें निगम कारेले आना ही पड़ता ह अब नगरनिगम एक नई पहल करने चा रहा है जिसके चलते शहर के लोकमित्र केंद्रों में ही लोगों को प्रॉपर्टी टैक्स और पूरे की बिल जमा करवाने की सुविधा मिलेगी निगम आयुक्त आशीश कोहली ने बताया कि शहर में 28 लोकमित्र केंद्र है और इन के हैं वो ऑनलाइन तो सिटिजन जो है एंसी ता वो डिपॉजिट करा ही सकता है पर काफी सिटिजन जो हैं वो ऑनलाइन बिल जमा नहीं करा सकते हैं तो उन्हें अगर ऑफलाइन मोड में बिल जमा कराना पड़े तो उन्हें एंसी शिम्ला के करेले में ही आना पड़ता है त तो जैसे कि हमारा शेत्र काफी फैलावा है, ढली टूटू से भी आम आदमी को MC शिमला की कारेले में ही आके बेल ये जमा कराने पड़ते थे तो जनता की सुविधा के लिए हम प्रयास कर रहे हैं, हमने जो लोकमित्र केंद्र हैं वो पूरे MC में 28 हैं और उनके साथ हमारी काफी अद्वान स्टेज में बात है, होफुली विदेने भी वो फंक्शनल भी हो जाना चाहिए तो ये जो 28 लोकमित्र केंद्र हैं, अब आदमी वहाँ पर ही अपना गार्बेज या प्रॉप्टी टेक्स बिल जमा करा पाएगा सब्ढ़ी दुकानदारों के बैठ का आयूजित की गई, इस बैठर में करोना के बढ़ते मामलों को लेकर जिला प्रशाषन के तरफ से लगाई गई बनदीशों के बारे में अवकत करवाया गया पंचायत प्रधान ने कहा कि हम पंचायत में एक आइसलेशन सेंटर बनाएगी जसमें उन लोगों को आइसलेट क्या जाएगा जिनके पास घरों में अलग रहने की सुविधा नहीं है और उन्हें कहा कि वे इस विश्य पर जल्द ही स्टीम नूरपूर स लाई जाएगी बुला है कि हम पूरे प्रत्यबंदों को अच्छे तरीके से लागू करेंगे सबसे पहले तो नू मास्क नू सर्विस इसको उन्होंने पूरनता लागू करने का हमें विश्वास लिया है उनके लिए हम दुकानदार बंदों के बहुत धन्यबादी है और दूसरा जो है कि हमारे गाओं में कोई भी फेरी बाला एंटर नहीं करेगा अगर कोई जबरदस्ती एंटर करता तो उसको उपर कानूनी कारवाई की जाए हम चाहते हैं कि हमारे गाओं में एक आइसोलेशन सेंटर बने उसके लिए हमारे दुकानदार बंदों ने बोला कि हम पूरा सा उनको आइसोलेशन सेंटर में हम आइसोलेट करेंगे और वो आइसोलेशन सेंटर हम अपनी पंचायत की तरफ से ही बनाएंगे और उसको तो तिन दिन में हम उस आइसोलेशन सेंटर को माननी एस्टीम साव से मिलके उसको बनाने का प्रियास करेंगे ताकि जो भी कोई भग इंदर के निदेशत मनमोहन सिंग ने बताया कि आगामी तीन दिन तक मौसम खराब रहेगा जिसे तापमान में भी गीरा बटाएगी उन्हों ने बताया कि 24 अपरेल के बाद पर देश भर में मौसम साफ रहने की संभावना है अभी एक वेस्टन डिसर्वेंस की वज़ा से मौसम जो पिछले 24 गेंटों से क्राब चल रहा है लास्ट जो 24 आते इसमें भी कुछ एक जगा पर बारिश रिकॉड के रही लेकिन आज हमाटर प्रदेश के जो अलमुस्स सभी जगा पर बादल चाहे हुए हैं बारिश भी हो में भी आज सुबह से जो अब रुक रुक के बारिश हो रही है और जो हमाटर प्रदेश के उपरी लाके हैं जिसमें लॉस्पीति का एरिया के नौर और कुलू के हाई रिच्ट वाला एरिया वहां पे भी वहां पे लाइट जो लाइट हमपात होने की भी पॉसिबिटी है डॉडी का जो फैक्टा दो दिन रहेगा आज और कल ज्यादा रहेगा उसके बाद भी बाइस तरीकों भी रहेगा बाइस तरीकों स्केटरड बारिश रहेगी और इसके बाद तेज तरीकों भी जो डॉडी का फैक्ट रहेगा लेकिन बहुत कम रहेगा जो एक दो सानों प जगा पे थंदर एक्टिवीटी के साथ अजने की भी सूपक नियुह के गई है जो उचकु cater के गाँ है जो हरुच जो हम जो हम के जो तरी को है की तो जो दिन के ताप माना उसमें काफी गिरावट रहती है तो पांस से लेकर साथ दिगरी तक ताप माना वह समाने से कम चल लें माता की दर्शनों के दुरान मंदिर में किसी तरह से संक्रमन फैलने का खत्रा ना रहे इसके लिए माता भंग्याईनी मंदिर प्रबंधन कमेटी द्वारा विशीष इंतजाम किये गए है कमेटी के सची बलवीर ठाको ने बताया कि COVID-19 प्रोटोकॉल के तहती नवरातर के दुरान स्रधाल मंदिर में पहुंचे उन्हें बताया कि नवरातर में यहां विशीष पार्ट का आयोजन किया गया था जिसका पूरा होती के साथ ही समापन हो गया उन्हें का कि पार्ट का आयोजन COVID-19 नीमो के तहत किया गया और यहां सोशल डिस्टेंसिंग का विशीष चार रखा गया बल्वी ठाको ने कहा कि सरकारी आदेशो नंसार 22 अप्रेयर के बाद शर्धाल मंदीर के गर्व घ्रीम में प्रभीश नहीं कर पाएंगे ऐसे में मंदीर कमेटी द्वारा शर्धालों से अपील की जारी है कि सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करें अधा बंगाइनी का नबराप्त रोगा सारा कारेक्रम जो था उसमाप्त हो गया है और आज के बाद लिपन स्रकान ये गाइडलाइन कोरोना के उपलक्ष में हमें दी है कल से हमारा जो मनदिर का का गर्व घुन में हमारे कोई दर्शन नहीं होगे, मंदिर जाकर अंदर कोई दर्शन नहीं होगे बाहरी हम दर्शन करवाएंगे और भार-बार से ही शर्धालों आएंगे और भार-बार से ही दर्शन करके चले जाएंगे यहां पर रहने की कोई बेवस्था नहीं की गई है इसलिए कि COVID-19 के वेज़ से ताकि माँ भारी ना पहले और जो भी दिशा निर्देश सरकार दोरा दी जा रहे हैं मंदिरों को बंद करने के हम भी उसका पालन कर रहे हैं और हमारा निवेदन है सभी शर्धालूं से कि जिस प्रकार से सरकार ने जो यहां पर एसोपी जारी की है अधिशा निर्देश जारी कि उसके मुतावि उसका पालन करें मास्क लगा के सभी आए सेनिटाइज करके आए हाथ वगेरा धोके आए डिस्टेंसिंग सोशल डिस्टेंग जो है वो बना के रखें और बीदीवत रूप से भार भार दर्शन करें और वापस घर चले जाए रहने की और ठैने की कोई वियोस्ता और खाने की वियोस्ता और होकी माता भंग्याईनी मंदिर से लाखोन लोगों की आस्ता जूड़ी है यहां ना कीवल हिमाच्य प्रदीश बलकि भारी राज्जुन से भी बड़ी संक्या में शुर्धा लूप उँचते हैं देश में लगातार बढ़ रहे करोना संकर्मन के मामलों को देखते हुई जहां केंदर सरकार द्वारा एक मई से अठारा साल से अधिका आयू के लोगों को भी करोना का टीका लगाने के आदेश जारी किये गए हैं तो वहीं स्वास्ते विभाग ने टीका करन को लेकर अप बिलासपूर जिला में टीका करन अभियान को बहुत सफलता मिल रही है जिसके चलते स्वास्ते विभाग बिलासपूर ने 45 साल से अधिक आयू के 75 प्रतिशत लोगों को टीका करन अभियान से जोड़ दिया है जबकि आगामी दस तिनों में 25 प्रतिशत का टार्गेट हासि प्रतिशत टीका करन का लक्षय अप्राप्त किया जाएगा जिला स्वास्ते अधिकारी डॉक्टर परविंदर सिंग ने कहा कि 45 साल से अधिक आयू के एक लाख 10,000 लोगों को कोरोना का टीका लगाया जाना था जिसमेς 77,500 लोगों को कोरोना का पहला टीका लगाया जा अभी सब हेल्स सेंटर, हेल्स सेंटर, पीएचसी, सीएचसी और जोनल अस्पताल में लगेगा और उन्हें पूरी उमीद है कि सभ्यान में यूवा भी बढ़ चड़ कर भाग लेंगे। अभी तक हम 77,500 लोगों को वैक्सिनेट कर चुके हैं जो 45 साल से उपर हैं और इनकी कुल संख्या जिला में 1,10,000 के आज पास है तो टोटल हमने 75% पॉपलेशन को वैक्सिनेशन का एक इंजेक्शन तो लगा दिया है और काफी लोगों को दोनों डोजिजिस की लग चुकी हैं और इसके लिए हमने बड़े व्यापक परभंद किये हैं यह एक ऐसा जिला है जहां पर लगभग सारे हेल्थ सबसेंटर जो के हेल्थ सिस्टम की एक छोटी काई होती है जो एक गाउं में या दो गाउं का एक हेल दूबर को विजलाई हमें हर पी एक सी में हफते में दो दिन और बाकि जो हास्पिटल नहीं वहां पे सारे दिन सातों धिन हफते में यह इंजेक्शन लगते हैं तो क्योंके यह हमने बहुत ज्यादा जगा पे यह इन्जेक्शन की वे विश्टा की थी इसी वज़ा से हमा जो फस्ट डो ज़़ लगा लेंगे और इस तरह से हमारी पन्ताली साल से उपर वाली पॉपलेशन कावर हो जाएगी हमारे पास टीका करन जो केंद्र हैं वो काफी ज्यादा है और हम सक्षम रहेंगे कि हम सारे जो अठारा साल से उपर के व्यक्ति हैं या लोग हैं सब को टीका लगा सकें और जहां तक इनकी कुल संख्या का प्रशन है वो दो लाह के आसपास ये पॉपुलेशन होगी और इनको भी हम आने वले समय में जैसे ही गवर्मेंट की जो प्रशन कर लगाएंगे हमाचल खबरनावा के सानुक में इतना ही मुस्कार